नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 4 दिसंबर 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। फर्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी जब से लॉकडाउन लगा है ना, तो उसकी वजह से जो टॉप मीडिया फर्म्स हैं, 10 टॉप मीडिया फर्म्स हैं, उनकी जितनी रेवेन्यू थी ना, उनको अगर एक साथ मिलाओ तो उनसे ज़्यादा कुछ एड रेवेन्यू फेसबुक और गूगल ने कमाई है पिछले एक से डेढ़ साल में जब से लॉकडाउन इम्पोज हुआ है, ठीक है ना। तो ये अपने आप में क्या शो करता है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे बहुत ज़्यादा एक्सेसिबिलिटी बढ़ी है और जो कन्वेंशनल मीडिया हाउसेज हैं उनको इतना फ़ायदा नहीं हुआ है जितना फ़ायदा इन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की डिजिटल एक्सेसिबिलिटी राइज होने की वजह से गूगल और फेसबुक को हुआ है, ठीक है। तो ये एक तो ये न्यूज़ बताई जा रही है। इसके अलावा एक ये न्यूज़ बताई जा रही है, इधर आप देख सकते हो कि लोकसभा में गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से कहा है कि जो साइंटिफिक कम्युनिटी है वो फाइनल डिसाइड करेगी कि बूस्टर डोज किस किस को देनी है, क्या करना है। और साथ में ये भी देखा जाएगा कि फाइनेंशियल इश्यूज़ को ध्यान में नहीं रखा जाएगा या फिर पॉलिटिकल इश्यूज़ को ध्यान में नहीं रखा जाएगा कि हाँ जी किसको कितना वैक्सीन कितने रुपए में पड़ रहा है। ये देखा जाएगा कि साइंटिफिक कम्युनिटी जो बात कहेगी उस चीज़ को माना जाएगा, चाहे छोटे बच्चों को वैक्सीन देने की बात करें या फिर जो ऑलरेडी वैक्सीन ले चुके हैं उनको बूस्टर डोज की बात करें। तो ऐसे में मुद्दा तो ये आ रहा है कि जिनकी उम्र 40 साल से ज़्यादा है और उन्होंने जो डबल वैक्सीन्स ले चुके हैं उनको बूस्टर डोज देने की ज़रूरत है, क्योंकि जो कोरोना का नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन, ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। ये चीज़ बताई जा रही है। इसके आगे अगर हम देखें और इसमें मेन जो रोल प्ले करेगा, ठीक है ना, कि हाँ जी किसको कितना वैक्सीन या बूस्टर डोज देने की ज़रूरत है, इसके लिए देखो इंसाकोग, ठीक है, जो कि ऑलरेडी सार्स को Indian SARS CoV two genomic sequencing consortium, जो कि मेन साइंटिफिक कम्युनिटी या लेबोरेटरीज का एस्टैब्लिशमेंट है, राइट, जो कि ये डिसाइड करता है कि हाँ किसको कब और कैसे वैक्सीन मिलनी चाहिए। तो ये कुछ मुद्दा है जिसको हमें देखना था। बाकी देखो टाइम बताएगा क्या आउटकम निकलता है। अभी फ़िलहाल तो इस पर डिबेट चल रहा है लोकसभा में, और अभी ओमिक्रॉन के जो टेस्ट हैं, अभी वैसे देखा जाए तो राजस्थान में भी केसेज आए हैं कोविड के, तो अभी आ, उनका भी टेस्ट होने के बाद पता पड़ेगा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट ही है या कोई और वेरिएंट है, ठीक है। आगे चलते हैं। फिर जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि अफगानिस्तान के ट्रक्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए अलाउ कर दिया है पाकिस्तान ने। देखो जो पचास हज़ार मैट्रिक टन गेहूं अफगानिस्तान को ट्रांसफ़र करने के लिए इंडिया ने जो रिक्वेस्ट डाली थी कि पाकिस्तान अपनी बॉर्डर्स को ओपन करे, जिससे कि इंडियन ट्रक्स जो हैं वो असिस्टेंट या एड प्रोवाइड कर सके अफगानिस्तान के लोगों को। पर जब ये दो महीने से मुद्दा होल्ड पे था, तब जाके अब अफगानिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने इंडियन एम्बेसी को इन्फॉर्म किया है कि जी हम हमारे यहाँ से अफगान ट्रक्स को हम अलाउ कर देंगे। इसका मतलब क्या हो गया कि जो वाघा बॉर्डर है, ठीक है, वहाँ पर क्या होगा कि अफगानिस्तान के ट्रक्स में इधर इंडियन बॉर्डर से जो गेहूं लाए जाएंगे इंडियन साइड से, वो अफगानिस्तान के ट्रक्स में लोड कर दिए जाएंगे अफगान ट्रक्स में, और फिर वो ले जाए जाएंगे कहाँ पर, अ, अ, अफगानिस्तान के लोगों के असिस्टेंस के लिए। इसी तरीके से मेडिकेशन का भी यही कुछ मुद्दा हाईलाइट हुआ है कि मेडिसिन भी इंडिया भेजना चाह रहा है एक एड के तौर पे, तो उस चीज़ के लिए देखो अफगान ट्रक्स को ही अलाउ किया है, ये बात बोली है पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट ने, ठीक है ना। इसमें देखते हैं आगे इंडिया क्या डिसीजन लेता है क्या नहीं लेता है, वो आगे की बात है। आगे चलते हैं। आपको एक चीज़ खुद से सर्च करके पढ़नी है, पब्लिक अकाउंट कमेटी पैक, ठीक है। इसके देखो 100 साल हो गए स्टैब्लिशमेंट को, तो ऐसे में आपको PAC UPSC point of view से पढ़ना है। इसके लिए चाहे आप लक्ष्मीकांत में से रिवाइज कर लो, जो भी पार्लियामेंट्री कमेटीज़ हैं उनसे संबंधित जो हमारा चैप्टर है वो, या फिर यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार इसको सर्च करके पूरी डिटेल ले लेना, ठीक है। और बाकी आप कमेंट बॉक्स में बता दो कि पैक कब स्टैब्लिश हुई थी। वैसे तो 100 साल हो गए, तो 1921 में हुई थी। किस कमेटी ने रिकमेंड किया था, उस टाइम पे क्या कंडीशन थी सिस्टम की, इंडियन इंडिया में जो ब्रिटिशर्स का रूल चल रहा था वो क्या पैटर्न ले रहा था, वो सारी चीज़ें आप एक बार पढ़ोगे ज़रूर से, ठीक है। एक सामने आपके एक न्यूज़ है, फॉर्मर ब्यूरोक्रेट जिनका नाम है हसमुख शाह, उनकी 89 इयर्स की एज में डेथ हो गई, इनका डिमाइस हो गया। और अभी आप देख सकते हो ये 3 प्राइम मिनिस्टर्स के अंडर में इन्होंने अपनी सर्विसेज दी थी, जिसमें मोरारजी देसाई का टाइम भी रहा, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो इम्पोर्टेंटली इंदिरा गांधी का जो टाइम था वो भी रहा। तो इनका अपना एक सर्विसिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा हाईलाइटेड पर्सनैलिटी रही हुई है अपने टाइम पे ये, ठीक है। इसके आगे चलते हैं अब। Explained page पे 3 आर्टिकल्स हैं, 3 में से 2 हम एक ही देखेंगे। वजह क्या है ये तो देखो, इसमें तो हम देखेंगे कि पार्लियामेंट में कौन से क्वेश्चंस को अलाउ किया जाता है, कौन से को डिसअलाउ किया जाता है, ये जानेंगे। बाकी ये नीचे वाला जो आर्टिकल है इसमें देखो बा, बांग्लादेश लिबरेशन वॉर वो 3 दिसंबर 1971 को शुरू हुआ था, मतलब कल के दिन की बात है, 50 साल पहले एग्जैक्टली। तो ऐसे में बांग्लादेश के क्रिएशन की स्टोरी क्या रही उसके बारे में यहाँ पर वॉर कब क्या शुरू हुआ वो बिल्कुल भी इस तरीके से नहीं है कि जिसे हमें डिस्कस करने की ज़रूरत हो। वजह कि पाकिस्तान ने पहले कहाँ पर अटैक किया, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने उठा करके बम फोड़ दिए, वो सारी फिर इंडिया ने रिटेलिएट कर दिया, वो स्टोरीज़ हमारे लिए इतनी काम की है नहीं, ठीक है। इसके अलावा ये गोवा का कुछ मुद्दा है, ये हमारे लिए इतना काम का नहीं है, इसलिए इसको भी हम नहीं देखेंगे, ठीक है। हम जो बात करेंगे वो है आपके सामने कि किस तरीके से MPs के क्वेश्चन को अलाउ किया जाता है या डिसअलाउ किया जाता है पार्लियामेंट में, तो इसको आप डिटेल में देखते हैं।
तो फर्स्ट आर्टिकल है MPs के क्वेश्चन से रिलेटेड। देखो मुद्दा जो है उसमें बहुत सारे ऐसे MPs का एक क्वेश्चन है कि हमारा जो क्वेश्चन है पहले एनलिस्ट कर लिया गया, फिर उसको अलाउ ही नहीं किया गया। जैसे कि एनआरआई से संबंधित क्वेश्चन, क्या एनआरआईज का एयरपोर्ट पे हरासमेंट हुआ था कि नहीं हुआ था, ठीक है, फार्मर्स के एजिटेशन को रोकना चाहिए नहीं रोकना चाहिए, ऐसे कुछ सवाल थे। खैर हम मुद्दे पे आते हैं पूरा कि किस तरीके से क्वेश्चन, क्वेश्चन का जो सिस्टम है वो चलता है पार्लियामेंट में। देखो दोनों हाउसेज में इलेक्टेड मेंबर्स को पूरी एक अथॉरिटी या पूरा एक राइट दिया हुआ है कि वो इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं अलग अलग मिनिस्ट्रीज से अपनी तरफ से कोई भी स्टेटमेंट दे करके कि हाँ जी ये हमारा क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन का आंसर हमें इस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री से चाहिए। उसको वो क्लासीफाई कर सकते हैं starred question, unstarred question, short notice question and question to private member. ये चार तरीके के क्वेश्चन मेजरली किए जा सकते हैं। अब इनकी क्वालिटी, इनकी फीचर्स हम देखेंगे, पर उससे पहले ये देखते हैं कि देखो नॉर्मली जब कभी भी क्वेश्चंस MPs राइज करते हैं तो उसकी एक लंबी लिस्ट होती है, ठीक है, और उस लंबी लिस्ट को एक रिगरस प्रोसेस के थ्रू जाना होता है जिसमें ये देखा जाता है कि किस क्वेश्चन का आंसर दिया जाएगा, किसका नहीं दिया जाएगा। अगर हम बात करें राज्यसभा की तो क्वेश्चन की एडमिसिबिलिटी, that means question को एंटरटेन किया जाएगा कि नहीं, ये डिपेंड करता है रूल 47 एंड 50 के अंडर में, जो कि rules of procedure and conduct of business in council of states के अंडर में रूल 47 एंड 50 के तहत डिसाइड होता है, ठीक है। फिर इसमें आप देखते हो चेक ये किया जाता है कि वो क्वेश्चन जो बनाया गया है किसी भी मिनिस्ट्री के लिए कि हाँ भाई उस मिनिस्ट्री से ये डेटा चाहते हैं, किसी भी स्कीम में कितना क्या परफॉर्मेंस आ रहा है, तो उस क्वेश्चन को एग्जामाइन किया जाएगा। फिर उसके बाद में लिस्ट भेजी जाती है किसके पास में, आ, मतलब एक तरीके से पहले तो जो सेक्रेटरीट है उसको भेजा जाता है मिनिस्ट्री के को, फिर उसके बाद में मिनिस्ट्री के पास जाती है, मिनिस्ट्री फिर बाद में डिसाइड करती है कि हाँ जी इस क्वेश्चन का आंसर देना है या फिर नहीं देना है। तो ऐसे में क्योंकि अल्टीमेटली आंसर तो मिनिस्ट्री को ही देना होता है, तो मिनिस्ट्री के पास में वो आंसर देने लायक वो क्वेश्चन है भी कि नहीं, ये भी तो चेक करना जरूरी है। हो सकता है कि कोई मुद्दा under consideration of supreme court है, जैसे हम पेगासस स्पाईवेयर की बात करें, ये क्या है एक तरीके से सबजुडाइस है। सबजुडाइस का मतलब हो गया कि ये अभी कोर्ट के अंडर में अंडर कंसिडरेशन है, इसलिए इसके ऊपर मिनिस्ट्री अपनी तरफ से कोई स्टेटमेंट या कोई आंसर नहीं दे सकती, तो ऐसे में वो क्वेश्चन को स्ट्रक डाउन किया जा सकता है, ठीक है। सेम चीज़ आप लोकसभा में कि जब कभी भी क्वेश्चन का नोटिस दिया जाएगा तो उसमें देखो पूरी लिस्ट बनती है, लिस्ट बनने के बाद में उनको स्टार्ड, अनस्टार्ड, शॉर्ट नोटिस किस तरीके के क्वेश्चन में एंटर कैटेगरी में डालना है वो कर दिया जाता है, और फिर वो स्क्रूटिनी वही प्रोसेस होता है कि कौन सा एंटरटेन करना है क्वेश्चन, कौन सा नहीं करना है। तो ऐसे में लोकसभा की जो rule of procedure and conduct of business in Lok Sabha, इसका रूल 41 और 40, 41 से 44 तक का जो प्रोविजन है ना वो वहां पर कंसिडर किया जाता है, और जिसके बेसिस पे ये देखा जाता है कि क्वेश्चन को एंटरटेन करना है या नहीं। अब देखो जब कभी भी क्वेश्चंस को आंसर करना होता है तो जो भी मिनिस्ट्रीज हैं और या डिपार्टमेंट्स हैं वो क्या करते हैं, उन सारे क्वेश्चंस को, जितने भी क्वेश्चंस आ गए उन सभी क्वेश्चंस को ग्रुप 1 टू 5 फर्स्ट टू फिफ्थ में डिवाइड कर लेते हैं, जैसे कि first, second, third, fourth and fifth, और इनको मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे और फ्राइडे, इन दिनों के लिए कैटेगराइज कर दिया जाता है। नंबर वन, फर्स्ट वाली जो कैटेगरी में है उनको मंडे को एड्रेस किया जाएगा, सेकंड वाली कैटेगरी को एड्रेस किया जाएगा ट्यूसडे को। इस तरीके से ये दिन बाई दिन वाइज डिवाइड कर दिया जाता है। फिर ग्रुपिंग इसलिए की जाती है, इसके पीछे वजह क्या है कि देखो एक मिनिस्टर है, उसको अगर क्वेश्चन मंडे वाले दिन अगर लोकसभा में अपने क्वेश्चंस का आंसर देना है तो वो बंदा फिर बाद में ट्यूसडे या वेंसडे को फिर बाद में राज्यसभा में अपने क्वेश्चंस को एड्रेस करेगा, क्योंकि एक ही मिनिस्ट्री को हो सकता है ना कि दोनों तरफ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इन इस तरीके से कैटेगराइजेशन करना जरूरी होता है। अब देखो बात यह आ जाती है कि ये जो क्वेश्चंस की क्लासिफिकेशन हम देख रहे हैं ये क्या होती है। देखो सबसे पहला स्टार्ड क्वेश्चन, ये आपने डेफिनेटली पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में पढ़ा होगा डेफिनेटली एम लक्ष्मीकांत में वही चीज़ें रिवाइज हो रही हैं। देखो स्टार्ड क्वेश्चन मतलब वो क्वेश्चन जिनको एमपी अपनी तरफ से जब रजिस्टर करेगा, नोटिस में लाएगा, तो उन क्वेश्चंस को एस्ट्रिक साइन से हाईलाइट किया जाएगा। एस्ट्रिक मतलब स्टार, ठीक है। उसमें क्या होता है, ओरल क्वेश्चन किए जाते हैं, मुंह जबानी, सीधा आप एमपी खड़ा होता है, उनका राउंड आता है तो सवाल बोल देता है, सवाल का जवाब भी फिर जो मिनिस्टर है वो ओरली देता है। अब ओरल बातचीत हो रही है, एक ने सवाल पूछा दूसरे ने जवाब दिया, तो इसका देखो एक सीधी सी बात है कि एक क्वेश्चन का आंसर मिलते ही हो सकता है कि उस एमपी जिसने क्वेश्चन राइज किया उसके दिमाग में दूसरा क्वेश्चन भी ऑन the spot आ गया, तो वो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि जी अभी मैंने ये सवाल पूछा था, इसका जवाब मैं मिनिस्ट्री से ले चुका हूं, पर मेरा एक सवाल हो रहा है इसी मुद्दे से संबंधित, पर मुद्दा एक होना चाहिए, ध्यान रखें आप, मुद्दे अलग अलग नहीं हो सकते, उसी कंटेक्स्ट में दूसरा वो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन कर सकते हैं। इसका मतलब starred question S, supplementary question S, तो स्टार्ड क्वेश्चन में सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, और सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस के लिए केवल ओरल क्वेश्चन एंड ओरल मतलब ओरल आंसर्स होंगे, ठीक है ना। मिनिस्टर जो है वो जवाब देगा वो अपने मुंह जबानी, ठीक है। तो ये हो गया कि इसमें आंसर, हाँ जो क्वेश्चन सबमिट होगा वो लिखित तौर पे होगा, आंसर है वो ओरली मिलेगा, और ओरली अगर मिनिस्टर जवाब दे रहे हैं तो वहां पे क्वेश्चन भी on the spot supplementary point of view से पूछे जा सकते हैं। एक क्वेश्चन के बाद में उसी मुद्दे से दूसरा क्वेश्चन भी उठ जाए। फिर दूसरा जो क्वेश्चन है that is unstarred. इसमें देखो रिटर्न आंसर की डिमांड की जाती है, जो भी एमपी इस अनस्टार्ड क्वेश्चन की कैटेगरी में कोई क्वेश्चन राइज करता है तो मिनिस्ट्री जवाब जो देगी वो अनस्टार्ड देगी, मतलब रिटर्न फॉर्म में देगी। अब रिटर्न फॉर्म में आपको पता ही है कि लंबा आंसर होता है फिर वो, ठीक है, तो यहाँ पर सप्लीमेंट्री क्वेश्चन अलाउ नहीं है। फिर आता है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन। देखो अगर कोई भी मुद्दा बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट मैटर है पब्लिक इंपॉर्टेंस के हिसाब से या पब्लिक इशू को देखते हुए, तो एक क्वेश्चन जिसका आंसर मांगा जा रहा है और उसका नोटिस जो है वो 10 दिन से कम टाइम का है, मतलब ये कि मान लो आज अगर नोटिस दिया और उस क्वेश्चन को आपने शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन की कैटेगरी में डलवाना चाहा तो आपको 10 दिन के अंदर अंदर एंटरटेन करने की शुरुआत हो जाएगी उस क्वेश्चन की, ठीक है। तो 10 दिन से कम पीरियड का टाइम जो जिस भी क्वेश्चन से रिलेटेड है ना, वो शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन कंसिडर किया जाता है। फिर उसके बाद में आ जाता है क्वेश्चन टू प्राइवेट मेंबर। अब होता क्या है कि सरकार में जो मिनिस्टर्स हैं वो अगर किसी भी बिल को इंट्रोड्यूस करते हैं तो, तो वो तो होते हैं गवर्नमेंट बिल। इसके अलावा रूलिंग पार्टी का एमपी हो, चाहे ऑपोजिशन पार्टी का एमपी हो, चाहे इंडिपेंडेंट एमपी हो, वो अगर कोई भी बिल इंट्रोड्यूस करेगा राज्यसभा या लोकसभा में, उस बिल को प्राइवेट मेंबर बिल बोला जाएगा। तो अगर उस बिल को किसी प्राइवेट मेंबर ने, मतलब जो सरकार में अभी एक्टिव नहीं है, किसी भी मिनिस्ट्री में नहीं है, तो उस बंदे के द्वारा अगर बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है तो उस बिल को बोल दिया जाएगा प्राइवेट मेंबर बिल। अब क्या होता है कि अगर कोई भी क्वेश्चन उस प्राइवेट मेंबर बिल से संबंधित है तो उस क्वेश्चन को क्या बोल दिया जाएगा, question to private member bill. इसमें रूल 40 है लोकसभा के अंडर में और रूल 48 है राज्यसभा के अंडर में, जिसके तहत ये क्वेश्चंस एंटरटेन होंगे, ठीक है। तो चार कैटेगरी हो गई जितने भी ये क्वेश्चंस बोले जाते हैं उनकी, ठीक है। फिर बात आ जाती है कि क्वेश्चन कब उठाए जाते हैं। तो देखो, जब कभी भी पहल दिन शुरू होता है ना, जब लोकसभा राज्यसभा की सेटिंग शुरू होती है, तो इसका शुरुआती जो घंटा होता है फर्स्ट आवर, वो क्वेश्चन आवर ही होता है और उसमें क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। तो टोटल मैक्सिमम क्वेश्चंस कितने पूछे जाते जा सकते हैं एक दिन में, तो 175 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें 15 क्वेश्चंस तो देखो ओरल आंसर्स के होंगे, that means starred वाले हो गए। फिर ऐसे कुछ क्वेश्चंस भी होते हैं जो कि एक लिस्ट से दूसरी लिस्ट में जो रिटर्न आंसर की डिमांड करने वाले जो क्वेश्चंस हैं, जैसे कि अनस्टार्ड क्वेश्चन, that means उन क्वेश्चंस को एक लिस्ट से दूसरी क्वेश्चन में ट्रांसफर भी किया जा सकता है। इस, इस तरीके के बचे हुए क्वेश्चन रह जाएंगे। और 15 क्वेश्चन होंगे उस, उस मुद्दे से रिलेटेड जहां पर भी प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है उन स्टेट से रिलेटेड जो मुद्दा होगा। तो 15 क्वेश्चन तो हो गए कैसे ओरल आंसर के, 15 क्वेश्चन हो गए जहां पर भी प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है स्टेट्स में उनसे रिलेटेड, तो 15 15 30, और फिर बच गए कितने 145 क्वेश्चन जो कि रिटर्न आंसर मांगेंगे, और साथ में उन 145 क्वेश्चन का आंसर अगर नहीं होता है तो उनकी लिस्ट कैटेगराइजेशन शिफ्ट हो सकती है कि हाँ फर्स्ट कैटेगरी सेकंड कैटेगरी, तो वो दिन के हिसाब से आज अगर आंसर नहीं मिले तो उनको नेक्स्ट डे मिल सकता है या उसके नेक्स्ट डे मिल सकता है। तो ये क्वेश्चंस के नंबर्स की भी हमने बात कर ली। फिर सवाल ये आ जाता है कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो देखो सवाल बात यह है कि राज्यसभा में तो वहाँ का जो रूल है, कोड ऑफ कंडक्ट है राज्यसभा का, ठीक है, तो उसमें रूल 47 और 50 के बीच 50 डिसाइड करेंगे, रूल 47 48, 49, 50 और लोकसभा में 41, 42, 43, 44 ये डिसाइड करेंगे कि हाँ जी भाई कौन से तरीके के क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। ठीक है, एक चीज़ ज़रूर होती है कि जब कभी भी कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा वो टू the point होगा, स्पेसिफिक होगा और एक ही इशू पे फोकस्ड होगा। ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन आपने पेगासस से रिलेटेड पूछ लिया और उसी से रिलेटेड जब आपको मौका मिला सप्लीमेंट्री क्वेश्चन करने का तो पता पड़ा कि आपने फार्मर्स के एजिटेशन से रिलेटेड क्वेश्चन कर लिया। नहीं, इतना नहीं होगा, फिर तो एक ही बंदा क्वेश्चन पूछता रहेगा, बाकी MPs को मौका ही नहीं मिलेगा। तो ऐसे में क्वेश्चन को बिल्कुल इंटीग्रेटेड मैनर में ही पुटअप रखने की बात की जाती है। ठीक है, तो ये मुद्दा है सारा। फिर क्वेश्चंस को डिसअलाउ करना, देखो बात ऐसी है, राज्यसभा और लोकसभा दोनों में क्वेश्चंस को डिसअलाउ किया जा सकता है, डिपेंड करता है कि कंडीशन क्या है, क्वेश्चन कैसा है। जैसे मानसून सेशन की बात करें, अभी रिसेंट जो गया है उसमें लगभग 833 क्वेश्चंस को डिसअलाउ किया गया राज्यसभा में, तो ये 2013-14 का हाईएस्ट रिकॉर्ड था, 748 क्वेश्चंस को डिसअलाउ करना। विंटर सेशन था ना राज्यसभा का 2013-14 का, उसमें 748 क्वेश्चंस को डिसअलाउ किया गया था। अब इसमें मुद्दे बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि ये एनएसओ ग्रुप वाला जो पेगासस वाला है, इसको क्या बोला गया, गवर्नमेंट मिनिस्ट्री ने क्या बोल करके मना कर दिया, हम इसका जवाब नहीं देंगे कि ये सब जुडाइस है, that means court के अंडर कंसिडरेशन है, इसलिए हम इस पर सीधा स्टेटमेंट नहीं दे सकते। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो इसमें मुद्दा क्या है कि डिसअलाउ करना या अलाउ करना, इसके पीछे सबसे बड़ा मेन जो मुद्दा है वो देखो मिनिस्ट्री या गवर्नमेंट क्या जवाब देने के लिए रेडी है क्या नहीं, उसके हिसाब से इसकी प्रोसीडिंग्स होती है। ठीक है, और फिर फाइनल जो वर्डिक्ट होगा वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर देगा कि भाई ये क्वेश्चन आपका स्ट्रक डाउन कर दिया या फिर जो भी है आपको अलाउ नहीं किया जाता। ठीक है, पर उसके पीछे पूरी फंक्शनिंग होगी किसकी, जो मिनिस्ट्री के लेवल पे, जिस मिनिस्ट्री से एमपी ने क्वेश्चन किया है। ठीक है ना, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट जो आर्टिकल है या न्यूज़ है, पेज हमारा वर्ल्ड पेज है, देखो डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा है कि वैक्सीनेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ट्रैवल कर्व कितना ही कर लो, अगर आप वाकई में कोविड को रोकना चाहते हो, ओमिक्रॉन के स्प्रेड को रोकना चाहते हो, तो वैक्सीनेशन जल्दी से जल्दी दो लोगों को, ये बोला जा रहा है। इधर एक न्यूज़ ये है कि तालिबान ने अफगानिस्तान की औरतों के लिए एक थोड़ा ढंग का कानून या ढंग की बात कही है, वो ये कि जी आ, जो औरतें हैं वो किसी की प्रॉपर्टी नहीं है, है ना, और अगर किसी भी डिसीजन को लेना हो तो शादी से रिलेटेड तो उनकी कंसेंट होनी चाहिए। पर एजुकेशन वाले मुद्दे पे तालिबान ने अपनी तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं दिया कि एजुकेशन औरतों को मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। पर चलो मैरिज वाले मुद्दे पे तो रिकग्निशन मिला। देखो इसके पीछे भी वजह क्या है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी का प्रेशर लगातार बना हुआ है तालिबान की सरकार पर, कारण कि उनको असिस्टेंस जो पैसे की पहले मिल रही थी अफगानिस्तान के लोगों को, अफगानिस्तान को, वो रुकी हुई है। और उसमें मेन जो मुद्दा रहा है एक तो वुमेन एम्पावरमेंट या वुमेन इश्यूज़ को लेकर के भी, ठीक है। इसके अलावा देखो एनएसओ स्पाईवेयर ने यूएस स्टेट डिपार्टमेंट्स के भी कुछ इंडिविजुअल्स के हैक किए हैं फ़ोन्स को, ठीक है ना। तो ये एक और मुद्दा हमारे यहाँ पर ऐड हो जाता है यूएसए का भी। इसके बाद में एक यहाँ पर न्यूज़ है ये वाली, लाओस ने देखो चाइना से एक रेलवे लिंक को ओपन कर दिया है और इसके पीछे वजह क्या है कि चाइना के कर्जे के नीचे लाओस दब चुका है। इसकी वजह से मजबूरन चाइनीज ट्रेन जो कि लगभग लगभग 5.9 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट से तैयार हुई है चाइनीज रेलवे का ये एक्सेसिबिलिटी, इसमें क्या होगा, चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है ना उसका एक ये पार्ट मान के चलो जिसके अंडर में अभी लाओस भी घुटने टेकता हुआ दिखाई दे रहा है। बोला तो ये जा रहा है कि लाओस जो है वो सदर्न चाइना के साथ में अपने ट्रेड को इंक्रीज करना चाहता है। ये लगभग 1035 किलोमीटर की रेलवे लाइन है जो कि Vientiane to Kunming in China south west and economic boost. अब देखो एक बार मैं जूम करके दिखाता हूं आपको। अब इसमें 5.9 बिलियन डॉलर का तो इन्वेस्टमेंट है और ये इस तरीके से चाइना की साउथ वेस्ट रीजन है ना उसको लाओस के साथ कनेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये बात है, एक्सपर्ट्स का तो ये कहना है कि 5.9 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है ना, तो चाइना के कर्ज के नीचे ये दब जाएंगे, ठीक है। इससे देखो लोगों की एक जो मोबिलिटी है वो इंश्योर की जा रही है, चाइना, वियतनाम, थाईलैंड उधर से होती हुई। अब देखो मुद्दा ये है कि मैप देखना है, वो मैप मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा लाओस के बारे में, ठीक है। इसके अलावा आगे देखते हैं इकोनॉमी page पे वैसे तो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, पर एक बार नज़र अगर डालें तो देखो prime minister Narendra Modi ji e infrastructure toss करके uh, हो रही थी, मतलब ई इंफ्रास्ट्रक्चर को मूव करने के लिए या पुश करने के लिए इन्होंने कहा कि जो अभी एक पुश चल रहा है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन हम चाह रहे हैं, जिसमें फॉर्मल लेंडिंग हो, ये सारी चीज़ें, फॉर्मल इंस्टीट्यूशनल लेंडिंग हो, बैंकों का पेनिट्रेशन हो, ये बढ़ना हो, तो इसमें देखो कि यूपीआई का यूज़ करना, एटीएम मशीन्स का यूज़ करना, डिजिटल ट्रांजैक्शंस का अगर वॉल्यूम देखें तो वो बहुत बढ़ चुका है। तो इस केस में इस अपॉर्चुनिटी का यूज़ किया जाए और एक फिनटेक रेवोल्यूशन लाया जाए, और वो ही कहीं ना कहीं अभी चल भी रहा है। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि 430 मिलियन जनधन अकाउंट ओपन हो चुके हैं पिछले सात सालों की, सात सालों में, ठीक है। 50% इंडियंस के पास में बैंक अकाउंट हुआ करता था 2014 में, जो कि अभी लगातार बढ़ रहा है। इसके अलावा रुपे कार्ड, ठीक है, जो एनपीसीआई है उसका जो लॉन्च किया हुआ रुपए कार्ड है, जैसे वीज़ा और ये इस तरीके से होता है ना कार्ड इशूअर, उस तरीके से रुपए कार्ड की पेनिट्रेशन भी बहुत बढ़ चुकी है। यूपीआई ट्रांजैक्शंस बहुत बढ़ गए हैं, जीएसटी पोर्टल पे जो जो लेन देन का काम है वो भी लगातार बढ़ रहा है। बोला डिजिटल ट्रांजैक्शंस इंडिया में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया में जिस तरीके से यूपीआई की सक्सेस देखी जा रही है, उसी तरीके के प्लेटफॉर्म पे अब यूएस भी काम करने की तैयारियां कर रहा है, ठीक है। तो ये कुछ मुद्दे थे जिनको हमें देखना था। आगे देखते हैं। और फिर नेक्स्ट न्यूज़ है कि देखो टेक्नोलॉजी बॉर्डर्स को नहीं देखती है, ये बात बोली फाइनेंस मिनिस्टर ने, और ये कहा कि एक ग्लोबल एक्शन की ज़रूरत है पेमेंट सिस्टम को टैकल करने की, क्योंकि आपको पता है क्रिप्टो करेंसी सबसे बड़ा हेडेक बन के अभी उभर के आ रही है। सारी जितनी भी आप कह सकते हो, जितने भी रिजीम्स हैं, जितनी भी सरकारें हैं, जितने भी स्टैब्लिशमेंट हैं, बेशक बहुत से कंट्रीज़ ने अपनी तरफ से इनको अभी तक प्रॉपरली रेगुलेट नहीं कर रखा, पर अभी भी चिंता की बात तो ये है कि यहाँ पर कोई सेंट्रलाइज्ड एजेंसी नहीं होने के चलते, जहाँ नहीं होने के चलते ये अनरेगुलेटेड मैनर में काम करेगी और मैक्रो इकोनॉमिक इश्यूज को अनकंट्रोल्ड बना सकती है क्रिप्टो करेंसी जैसी जो भी नई जो डिसरप्शंस आ रहे हैं इकोनॉमी में। तो बोला है कि इन चीज़ों को टैकल करने के लिए ग्लोबल एक्शन करने की ज़रूरत है, ये बात बोली आ, इंडिया की जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी उन्होंने। आगे देखते हैं। फिर देखो अगली न्यूज़ ये है कि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया जहाँ तक है वो दो हज़ार बाईस में अर्ली हार्वेस्टिंग एग्रीमेंट साइन कर लेंगे। देखो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से पहले की स्टेज होती है जिसमें कुछ चीज़ों को लेकर के बॉर्डर्स ओपन की जाती है जिससे कि ट्रेड एनहेंस हो सके, मोबिलिटी एनहेंस हो सके। तो इसमें देखो अभी 2020 का एंड अभी दिसंबर स्टार्ट हो चुका है, तो इसमें कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट इसके ऊपर काम किया जा रहा है, जो कि जिसको हम शॉर्ट में बोल रहे हैं अर्ली हार्वेस्ट। अर्ली हार्वेस्ट का मतलब हो गया कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की इनिशियल स्टेज। उसके ऊपर देखो ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके स्पेशल एनवॉय आए, special trade envoy Tony Abbott, वो इंडिया में आए हुए हैं और बातचीत चल रही है कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल जी के साथ में। बाकी तो देखो टाइम बताएगा। देखो पहले भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में इसी तरीके से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर के बातचीतें चल रही थी, पर 2011 से जब से regional comprehensive economic partnership negotiation that means RCEP, जिसमें आसियान कंट्रीज थे और बाकी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और ये चाइना, ये और कंट्रीज भी थे जिनके साथ में ये एग्रीमेंट होना था, ठीक है। पर उस एग्रीमेंट से इंडिया ने खुद को विड्रॉ कर लिया 2019 में अपने डोमेस्टिक इश्यूज को ध्यान में रखते हुए। तो इस केस में अब फिर से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की मुद्दे पे सीधा वन टू वन बात हो रही है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया में, ठीक है। तो अब आपके लिए टास्क आ गया है आरसीईपी के बारे में यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is कि देखो गीता गोपीनाथ, ये यहाँ पर देख सकते हो, ये आईएमएफ की टॉप इकोनॉमिस्ट में एक हैं, ठीक है, फर्स्ट फीमेल चीफ इकोनॉमिस्ट, ठीक है ना। ये इंडिया बॉर्न है और वैसे यूएसए में रहती हैं। तो अब आप देखोगे ये basically FDMD that means first deputy managing director के तौर पे ये अब अपॉइंट हो रही है। इसका मतलब क्या हो गया, आईएमएफ में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन पे पहुंच जाएंगी। वैसे भी ऑलरेडी इनको रिकॉग्निशन मिला हुआ है, जैसे कि अगर देखें जो आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, इनका ये कहना है कि गीता जो है वो यूनिवर्सली रिकॉग्नाइज्ड वर्ल्ड की लीडिंग मैक्रो इकोनॉमिस्ट है। तो बोला इनको तो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलनी चाहिए। वैसे तो इन्होंने बोल दिया था गीता गोपीनाथ ने कि मैं जनवरी 2022 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में फिर से पढ़ाना शुरू कर दूंगी, क्योंकि प्रोफेसर भी है, राइट। तो इस केस में अभी मुद्दा क्या आ रहा है कि इनको एफ डी एम डी के तौर पे एलिवेट किया जाएगा, ठीक है। तो ये मुद्दा है मेन, तो ये ध्यान रखें, गीता गोपीनाथ। आगे चलते हैं। फिर देखो स्पोर्ट्स पेज पे न्यूज़, तो एक तो ये है इंडिया जो अभी जूनियर वर्ल्ड कप चल रहा है उसमें जर्मनी से हार गया 4-2 से, तो सेमीफाइनल था, हार गया तो बाहर। और उधर अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में 0-0 से मैच हुआ, फिर 3-1 पेनल्टी में अर्जेंटीना जीत गया। तो ऐसे में जर्मनी और अर्जेंटीना के बीच में फाइनल मैच खेला जाएगा। तो एक तो ये ध्यान रखें आप, जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप भुवनेश्वर में हो रहा था, जिसमें इंडिया कहाँ तक पहुँचा, सेमीफाइनल तक। दूसरा इधर आप देख सकते हो ला लीगा, जैसे हमारे आईपीएल होता है ना, उसी तरीके से ला लीगा करके स्पेन में एक फुटबॉल लीग होता है, ठीक है ना। उसमें एक ग्रुप खेलता है जिसका नाम है रियल मैड्रिड, बार्सिलोना, ये आपको थोड़ा आइडिया होगा डेफिनेटली। खैर आगे आ जाओ, लास्ट जो न्यूज़ है वो ये आज की एडवांस न्यूज़ दे देता हूँ मैं आपको कि वैसे तो इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में अभी वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में मैच चल रहा है, ठीक है। तो ऐसे में इंडिया ने इंडिया के 10 के 10 विकेट फर्स्ट इनिंग में 325 का स्कोर किया इंडिया ने, और 10 के 10 विकेट एजाज पटेल ने लिए हैं। तो ये तीसरे इंडिविजुअल हो चुके हैं जिन्होंने 10 विकेट लिए हों किसी एक टेस्ट मैच की एक इनिंग में, ठीक है। तो एलीट क्लब में इन्होंने अब ये थर्ड मेंबर हो चुके हैं। अनिल कुंबले इंडिया की तरफ से ऑलरेडी हैं, अब तीसरे ये एजाज पटेल हैं। अब जो दूसरे इंडिविजुअल हैं उनके बारे में आप एक बार मुझे ढूंढ के और कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। तो ऐसे करके तीन ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने आ, मतलब टेस्ट मैच में एक इनिंग में 10 के 10 विकेट लिए हों, ठीक है। तो और बाकी न्यूजीलैंड को 62 पे ऑल आउट भी कर दिया, अभी मैं स्कोर देख ही रहा था, 62 पे ऑल आउट भी कर दिया। ये न्यूजीलैंड का लोवेस्ट स्कोर है टेस्ट मैचेस में इंडिया के अगेंस्ट, ठीक है। तो इस डिस्कशन में जो भी कंटेंट था वो हमने देख लिया है। Thank you very much for watching this video.